Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत सुंदर सी एक स्वेटर जिसे हमने फ्रॉक स्टाइल में बनाया हुआ है। ये देखिए, इसके सारी डिटेल आपको part one, part two, part three, part four जितने भी पार्ट हैं वो उसमें आ जाएँगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सारे लिंक दे दूंगी। अगर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स नहीं मिल रहा है तो आप क्या करेंगे, इस वीडियो के लास्ट में एक छोटी सी क्लिप दी है कि किस तरह से आप मेरी चैनल पे जा पाएंगे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कहाँ आपको मिलेगा। आप मेरे चैनल पे जाएंगे तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, फिर भी मैंने उसमें बताया हुआ है। आप मेरे चैनल पे जाएंगे तो आपको सीक्वेंस से सारी वीडियो मिल जाएंगी एक एक करके, एक के बाद एक, ठीक है। तो आप एक बार चैनल में विजिट ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो के लास्ट में ज़रूर देख लीजिएगा, छोटी सी क्लिप मैंने दी हुई है, ठीक है। तो बात करते हैं इस स्वेटर की। इस स्वेटर का पार्ट नंबर वन में हमने इसका पैटर्न दे रखा है। पार्ट नंबर टू आज हम बना रहे हैं जिसमें इसको बनाएंगे पूरा, ठीक है। पार्ट नंबर देखते हैं इसमें कितनी लेंथ होती है वीडियो की। अगर वीडियो लंबी हुई तो इस स्वेटर को मैं दो पार्टों में दे दूंगी, नहीं तो एक ही पार्ट में दूंगी। उसके बाद इसकी कैप बनाएंगे और लास्ट वीडियो इसकी आएगी इसका फुल डिटेल। फुल डिटेल का मतलब है फुल मेजरमेंट, कितनी इसमें ऊन लगी है, कौन से नंबर के नीडल यूज़ किए थे और इससे छोटा या बड़ा बनाना है आपको तो कितने फंदे लेने होंगे, वो सारी डिटेल आपको इस इस स्वेटर के लास्ट पार्ट में मिलेगी। तो ये पार्ट नंबर टू है। इसके बाद देखते हैं अगर ये स्वेटर कंप्लीट एक ही पार्ट में आ गई तो आपको पार्ट नंबर चार में मिल जाएगा सारा डिटेल। अगर ये स्वेटर पूरे एक ही वीडियो में नहीं आ पाई तो इसके हम आर्म होल तक एक वीडियो बनाएंगे, आर्म होल से नीचे दूसरी वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो आपको पार्ट नंबर पाँच में, पार्ट नंबर फाइव जो आएगा उसमें फुल डिटेल मिल जाएगी। तो इसके सारे पार्ट देखने बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो इसका पैटर्न ज़रूर देख लीजिएगा आप, पैटर्न सीखने के बाद ही इसमें अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। बाकी और जो भी कमियां रह गई होंगी, कहीं पे आपको कोई हेल्प चाहिए या कहीं पे आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको अपना व्हाट्सअप नंबर दूंगी अगर ज़्यादा आपको प्रॉब्लम होगी तो हेल्प करने के लिए। बाकी छोटी मोटी हेल्प मैं कमेंट के द्वारा ही आपको बता दूंगी, ठीक है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। ये हमने अप टू डाउन बनाया है, तो सबसे पहले हम गले से शुरू करेंगे। तो चलिए बना लेते हैं इस स्वेटर को। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक रो तो बना ली है, वीडियो स्किप हो गई थी, वो वीडियो बन नहीं पाई थी, तो फंदे दे दिए मैंने और एक सीधी रो बना ली। सीधी रो मैंने यहाँ पे उल्टी उल्टी मतलब पर्ल में बनाई है, ठीक है, पहली रो। तो यहाँ पे हम तीन रो और बना लेते हैं, मतलब एक सॉरी तीन रो नहीं दो रो। आप फंदे डाल लीजिए, उसके बाद आपको एक सीधी रो बनानी है पर्ल में, फिर एक उल्टी रो बनानी है पर्ल में, फिर एक सीधी रो बनानी है पर्ल में, ठीक है। तीन रो बनाने के बाद हम आते हैं बैक साइड की चौथी रो में, जहाँ पे हमको फंदे बढ़ाने हैं और इसके फंदे बता देती हूँ मैं कितने हैं।
तो देखिए यहाँ पे हमने सिक्सटी सेवन फंदे ले लिए, ठीक है? सिक्सटी सेवन फंदे ले लिए हैं। सिक्सटी सेवन फंदों को आपको क्या करना है, तीन रो बना लेनी पहली वाली फ्रंट रो, फिर बैक रो और फ्रंट रो। जो उल्टी साइड से बनाते हैं मतलब जिनका हाथ उल्टा है तो वो इतनी रो बना लें कि बैक साइड में आ जाए, ठीक है? बैक साइड में आ जाएँगे। तो चलिए इसको आप बना लेते थोड़ा सा। तो एक चीज़ और बता दूँ मैं, यहाँ पे हम बैक साइड की सेकंड रो में है, यहाँ पे मैं आपको बटन होल बनाना सिखा देती हूँ, ठीक है? बटन होल कैसे बनाते हैं देखिए, यहाँ पे बैक रो में आ गई हूँ मैं, बैक रो के लास्ट के पाँच फंदे बचे हुए, ठीक है? छः फंदों का हमारा बटन पट्टी, पाँच फंदे बचे हैं तो दो शुरू के जो दो फंदे हैं उनको हम ऐसे दो का एक कर लेंगे। तो देखिए दो का एक कर लिया हमने। अब आपको क्या करना है, होल देख लीजिए आपको कितना बड़ा होल बनाना है। अगर आपके पास छोटा बटन है तो इस तरह से लपेटेंगे कि धागा आगे आ जाए, एक बार लपेटेंगे अगर छोटा बटन है तो। अगर इससे मीडियम साइज का बटन है तो आप दो बार इस, इस तरह से लपेट लेंगे और बड़ा बटन लगा रहे हैं तो तीन बार ऐसे लपेट लेंगे। यहाँ पे मैं छोटा बटन लगाऊँगी तो क्या करूँगी, एक ही बार लपेटूँगी ऐसे और ये तीन फंदों को बना लूँगी। दो फंदे हम सी ऐसे उल्टे बनाएँगे, लास्ट फंदा हमारा हमेशा सीधा आएगा दोनों साइड का। तो यहाँ पे बटन होल हमारा बन चुका है। अब क्या करना है, जिनको छोटा बटन लगाना है उनको क्या करना है, पहले देखिए इस तरह से बना लेना है। जो हमने धागा लपेटा था उसको सिंपल बना लेना है और सभी को सिंपल बना लेना है। यहाँ पे अभी कुछ नहीं करना है। जिन्होंने दो बार लपेटा है उनको भी जितने लपेटे हुए हैं उनको खोल करके एक ही बार इसको, इस धागे को एक ही बार बना लेना है ऐसे, ठीक है। और ये रोक पूरी कर लेते हैं। बटन का मैं बता दूंगी आपको, इसके बाद हम थोड़े फंदे बढ़ा लेंगे। तो चलिए, और फंदे बढ़ाते हैं हम गोलाई आने के लिए। बच्चे की स्वेटर हमारी थोड़ी सी राउंड ऐसे आ जाए, नीचे को आ जाए, यू शेप में आ जाए, इसलिए यहाँ पे फंदे बढ़ते हैं। फंदे हम दो बार भी, दो रो में भी बढ़ा सकते हैं, एक रो में भी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक ही रो में बनाऊंगी क्योंकि यहाँ पे छोटे बच्चे का बन रहा है। अगर यही हमको डेढ़ साल दो साल के बच्चे के लिए बनाना होता तो हम क्या करते, दो राउंड, दो नीडल में हम फंदे बढ़ाते, मतलब छः फंदे एक नीडल में बढ़ाते, छः फंदे एक बार, तो बारह फंदे बढ़ाते, ठीक है। तो चलिए इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। साथ में बटन होल का भी ख्याल करिएगा कैसे हमको बनाना है, अगर बड़ा होल बनाना है तो कैसे बनाना है, ठीक है। तो देखिए अब फोर्थ रो में आ गए हम, ठीक है। फोर्थ रो में हमको छः फंदे बढ़ाने हैं। छः फंदे कैसे बढ़ेंगे देखिए, एक तो हम फ्रंट पार्ट जहाँ से बनाएंगे वहाँ बढ़ाएंगे, एक बाजू में बढ़ाएंगे, दो बैक पार्ट के पास बढ़ाएंगे, एक बाजू के पास बढ़ाएंगे, एक फ्रंट पार्ट के पास बढ़ाएंगे। तो हो गए ना छः फंदे। तो देखिए कैसे बढ़ाने हमको, छः फंदे तो हमारे बटन पट्टी के हो जाएंगे इसके बाद जब मैं डिवाइड करूँगी तभी बता पाऊँगी, ऐसे हम अंदाजे से बढ़ा लेंगे, ठीक है? ये देखिए, इतना बना लेंगे और इस तरह से उंगली में लपेट करके एक फंदा बढ़ा लेंगे, ठीक है? एक फंदा बढ़ गया, ये हमारे फ्रंट पार्ट के साइड को बढ़ गया। अब हमको जहाँ पे हमारी अंदाजे से लगा लेते हैं, हम बाजू आएगी, वहाँ पे बढ़ा लेंगे। लगभग यहाँ पे हमारी एक बाजू आएगी। तो क्या करना है, इस तरह से धागे को ले लेना है, ठीक है? ये धागा लिया, ये उंगली ली और इस तरह से लपेटते हुए इसको ऐसे फंदा बना लेना है, ठीक है? दो फंदे हो गए, फ्रंट पार्ट और बाजू में एक एक बढ़ गया है। अब बैक साइड का आएगा हमारा, बैक साइड के फंदे आएँगे। बैक साइड में भी हमको दो फंदे बढ़ा लेने हैं, एक यहाँ पे बढ़ा लेते हैं उसी तरह से और दो तीन फंदे बना के एक और बढ़ा लेंगे। दो तीन नहीं, तीन चार फंदे बढ़ाएँगे। तो देखिए यहाँ पे हम एक फंदा और बढ़ा लेंगे बैक साइड के लिए। तो यहाँ पे हमारे चार फंदे बन, बढ़ गए हैं, दो फंदे रह गए जहाँ जो हम बाजू और फ्रंट के पास बढ़ा लेंगे। तो इसी तरह से बना लेते हैं थोड़े से फंदे। कोई भी आपको परेशानी हो, कहीं पे भी आपको हेल्प चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा, तो देखिए यहाँ पे हमारा लगभग बाजू आएगा, तो बाजू के फंदे को भी हम बढ़ा लेते हैं ऐसे। और अब एक ही फंदा, पांच फंदे बढ़ गए हमारे, एक लास्ट फंदा रह गया है जिसको हम बढ़ा लेंगे। यहाँ पे हम बढ़ा लेते हैं एक फंदा और, ठीक है। फंदे बढ़ाने के कई तरीके होते हैं, आपको जैसा कंफर्टेबल लगे वैसे फंदे बढ़ा लीजिए आप। अब यहाँ पे बटन होल की भी बात आती है। बटन होल देखिए, जिन्होंने स्मॉल साइज़ का बटन लगाना है उनको तो कुछ नहीं करना, सीधे सीधे बना लेना है। ये हमारा फंदा है, ठीक है। और जिन्होंने स्मॉल बटन बन, लगाना है उनको सिंपल बना लेना है, ऐसे बना लेना है, ठीक है। और जिनको बड़ा बटन लगाना है, मीडियम साइज या बड़ा साइज बन, बढ़ाना है तो उनको बिल्कुल नीचे से ही नीडल को ले लेना है, ऐसे ऐसे लेकर के ऐसे बना लेना है, ठीक है। और जिनको मीडियम साइज़ का चाहिए वो एक ही बार ऐसे करेंगे, जिनको और बड़ा चाहिए वो बैक रो में आकर के एक बार इसी तरह से बनाएंगे, बार बार इसी होल से बनाएंगे, ये फंदे नए फंदे से नहीं बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे तो हमें छोटा फंदा, छोटा बटन चाहिए, छोटा बटन लगाएंगे। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम सिंपल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इतना बड़ा होल हो गया है, ये देखिए, ठीक है।
जिनको मीडियम साइज़ का बटन बनाना है, सॉरी होल बनाना है, वो अब कुछ नहीं करेंगे, सीधे बना लेंगे। और जिनको उन, उनसे भी बड़ा बनाना है उनको इस होल से ही निकालना है, नीडल इस होल से ही निकालना है। समझ में आ रहा है आपके? एक मेरे पास वीडियो है बटन होल की, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैं उसको आपको उसका लिंक शेयर कर दूंगी, आप मुझे कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखिए कितनी लाइन है, एक दो तीन लाइन बन गई है, तीन लाइन बन गई है मतलब छः रो बन गए हैं। ऐसी हम दो लाइनें और बना लेंगे, दस रो बना लेंगे। फिर आते हैं हम फ्रंट साइड में वापस। देखिए यहाँ पे हमने फंदा बढ़ाया था, इसको ऐसे बना लेंगे, सिंपल तरीके से ही बना लेंगे, ठीक है। अब हम पाँच पाँच लाइनें बनाने के बाद तीन लाइनें बन गई, दो लाइनें और बनाएंगे, एक लाइन हमारी दो रो से बनती है। तो इसी तरह से दस रो बना करके हम फ्रंट रो में आ जाते हैं। फ्रंट रो में हम इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो चलिए बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने पांच लाइनें बना दी हैं, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच, मतलब दस रो बना लिए हैं। फ्रंट साइड में आ गए। अब हम इसमें डिवाइड करेंगे, ठीक है। सिक्सटी थ्री टोटल फंदे हैं इसमें, और डिवाइड कैसे करेंगे एक बार देख लीजिए, लिख लीजिए आप, ठीक है। छः फंदे बॉर्डर के बनाएंगे, सात फंदे सिंपल बनाएंगे, एक फंदे की जाली देंगे, ग्यारह फंदे फिर सिंपल बाजू के बनाएंगे, एक फंदे की जाली, इक्कीस फंदे हम बैक साइड के बनाएंगे, एक फंदे की जाली देंगे, ग्यारह फंदों का फिर बाजू बनाएंगे, फिर एक फंदे की जाली देंगे, सात फंदे हम फ्रंट के बनाएंगे और छः फंदे हमारे बटन पट्टी के हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बटन होल दे दिया मैंने, एक शुरू में ही दे दिया था ये, तो बराबर डिस्टेंस में बटन होल दे दीजिए आप। तो देख ले लीजिए, इस रो को देख लीजिए आप अच्छे से, ठीक है। दो तीन चार पाँच और ये छः, ठीक है। छः फंदे हमारे बटन पट्टी के हो गए। अब हम बनाएंगे सात फंदे सिंपल, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। सात फंदे हमने सिंपल बनाए, छः और सात फंदे बना लिए हैं, छः बॉर्डर के और सात सिंपल। धागे को आगे करेंगे, एक फंदे की जाली ले लेंगे, ठीक है। हमारा जो जाली होती है वो एक ही फंदे की होती है। इस साइड की जो जाली आएगी वो फंदा हमारा बाजू वाले में जाएगा, ठीक है। तो बाजू के हमको ग्यारह फंदे लेने हैं। धागा आगे किया है हमने, जाली भी देंगे साथ में फंदा भी गिनेंगे यहाँ पे बाजू का। एक फंदा हो गया, दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस और ये ग्यारह, ठीक है। ग्यारह फंदे बाजू के हो गए। धागे को आगे करेंगे, एक जाली ले लेंगे। अब बैक पार्ट के हम बनाएंगे फंदे इक्कीस। फिर से धागे को आगे करेंगे, इस बार जाली का फंदा हम एक ले लिया हमने, दूसरा फंदा जो हम बैक साइड के लिए गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छ सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और ये इक्कीस, ठीक है? इक्कीस फंदे हमने बैक साइड के ले लिए हैं। धागे को आगे करेंगे, एक फंदे की जाली दे देंगे, फिर धागे को आगे करेंगे, ग्यारह फंदे बना लेंगे जाली देते हुए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह, ठीक है? फिर धागा आगे करेंगे, एक फंदे की जाली ले लेंगे, फिर धागे आगे को करके फ्रंट के हम सात फंदे सिंपल बना लेंगे जाली देते हुए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे हमने सिंपल बनाए। अब देखिए यहाँ पे कितने बचे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, जिनको हम बटन पट्टी के लिए इस तरह का बॉर्डर देंगे। दो, तीन, चार, पाँच और ये लास्ट का छः। तो ये डिवाइड हो गया हमारा, ठीक है। बैक रो हमारी पूरी उल्टी उल्टी आ जाएगी। कोई भी हेल्प अगर आपको चाहिए, कहीं पे कंफ्यूजन हो रही है तो कमेंट कीजिएगा मुझे, ठीक है, मैं हेल्प करूँगी। तो ये बैक रो हमारी पूरी की पूरी इसी तरह से उल्टी आएगी। तो चलिए बैक रो कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए बैक रो कंप्लीट आ गए हम, करके आ गए हम। अब यहाँ पे हमने एक, दो, तीन, चार जाली दे दी, मतलब पांच हिस्से बना दिए। दो फ्रंट के हो गए, दो बाजू हो गए और एक बैक पार्ट हो गया, ठीक है। एक रो और देख लीजिए आप अच्छे से। देखिए छः फंदे के तो हमने यहाँ पे बटन पट्टी का बॉर्डर बना लेना है, ठीक है। छः फंदों का बॉर्डर बना लेंगे, धागे को पीछे करेंगे। पहले हमारे फ्रंट पार्ट में सात फंदे थे, अब हमारा एक बढ़ गया है। फ्रंट के दोनों साइड में एक एक फंदे बढ़ेंगे, बाकी बाजू में और बैक साइड में आपके दो दो फंदे बढ़ते हुए आगे को जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारे छः फंदे थे, देखिए अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात फंदे हो गए, सॉरी सात फंदे थे, आठ हो गए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, ठीक है, आठ फंदे हो गए। अब हमको जाली कहाँ देनी है, देखिए जो हमने पहली जाली दी थी ना, इस, इस फंदे के किनारे पे इस साइड भी, इस साइड भी दो जालियां आ रही, तो यहीं पे हमको फिर से पहली जाली देनी है। पहला फंदा हम बनाएंगे जाली का एक, फिर धागा आगे करके, पहले हमारे बाजू में ग्यारह फंदे थे, अब हमारे तेरह फंदे हो गए होंगे। तो धागा आगे करके बना लेते हैं, गिन के दिखा देती हूँ मैं आपको। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और ये तेरह, ठीक है। देखिए बाजू में हमारे दो फंदे बढ़ गए। फिर हम जाली के पास आ गए हैं। जाली देखिए यहाँ पे दो जालियाँ दी हैं, बीच वाला फंदा हमारा जाली का होता है तो पहला जाली हम उसी के ऊपर देंगे। पहली जाली दे दी और दूसरी जाली हम देते हैं तो बगल वाले के फंदे के साथ देते हैं, ठीक है। उसके लिए कोई अलग फंदा नहीं होता, वो हमारा बाजू का या बैक साइड का फंदा होता है। तो बैक साइड में हमारे ट्वेंटी वन, इक्कीस फंदे थे, अब हमारे तेईस फंदे हो गए, तो इन तेईस फंदों को बना लेते हैं। इसी तरह से अब हमारे तेईस हुए हैं, इसके बाद की रो में पच्चीस हो जाएंगे, फिर सत्ताईस हो जाएंगे, फिर उनतीस हो जाएंगे, फिर इकतीस हो जाएंगे। इसी तरह से हमारे फंदे बढ़ते हुए जाएंगे, ठीक है। तो देखिए तेईस फंदों को बना लेते हैं। यहाँ पे हमारा ये तेईस फंदा कंप्लीट हो गया। फिर आ गई हमारी जाली। जाली को हम फर्स्ट जाली जाली के ऊपर देंगे, इस तरह से दूसरी जाली हम ऐसे देंगे। कई बार कमेंट आते हैं कि जाली एक बनानी, दो बनानी, जाली का फंदा एक ही होता है, एक फंदे के इस साइड भी उस साइड भी जाली आती है, लेकिन पहला फंदा जाली का होगा, दूसरा जो फंदा होगा वो हमारे कोई भी पार्ट का होगा, ठीक है। ये देखिए फिर से जाली आ गई, धागा आगे करेंगे, जाली के ऊपर जाली देंगे और दूसरी जाली देते हुए रो कंप्लीट करेंगे। तो इसी तरह से हम इसको आर्म होल तक बना लेते हैं। देखते हैं इसमें कितनी जाली आएगी, क्योंकि बच्चे के अकॉर्डिंग ही हमें हमें बनाना है, तो देख लेंगे हम, मैं बता दूंगी आपको कितनी जाली के बाद आपको बंद करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे छः फंदे जो हैं बॉर्डर के बनेंगे। सेम डिस्टेंस में हमको बटन होल भी बनाना है, ये नहीं कि कोई ऊपर कोई नीचे, बराबर आपको ये लाइनें गिन लेनी है। जैसे ये यहाँ पे हमने बटन होल बनाया तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः लाइनें हो गई हैं। सात या आठ लाइनों के बाद आप इसमें बटन होल बना सकते हैं। तो चलिए इसको हम आर्म होल तक कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने बना लिया है, इसमें ग्यारह जाली दे दी है। अगर इसका मैं मेजरमेंट करूँ तो ये साढ़े तीन इंच हो गया है, ठीक है, साढ़े तीन।
तो देखिए आर्म होल तक मैंने बना लिया है। इसकी मैंने पूरी वीडियो अपलोड करनी चाहिए, लेकिन ये इतनी बड़ी वीडियो हो गई है कि अपलोड नहीं हो पा रही, इस वजह से मैंने इसके दो हिस्से कर दिए हैं। आर्म होल तक आप बना लीजिए। आर्म होल के बाद आगे को आपको पार्ट नंबर थ्री में देखने को मिलेगा, ठीक है। पार्ट नंबर वन में इसका पैटर्न देखने को मिलेगा, पार्ट नंबर टू आज आप देख रहे हैं, पार्ट नंबर थ्री इससे आगे को आपको मिल जाएगा। कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपकी हेल्प करूंगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक मिल जाएंगे इस स्वेटर के। अगर नहीं मिल रहे आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स नहीं मिल रहा है या कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, तो ये छोटी सी जो आगे मैंने क्लिप बनाई है कि कैसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, उसको ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए इस वाली वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे, मिलेंगे आपको इसके अगले पार्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।
तो ये छोटी सी क्लिप उन लोगों के लिए है जिनके कमेंट आते हैं कि मैम डिस्क्रिप्शन बॉक्स नहीं मिल रहा है, या जिनको एक स्वेटर के पार्ट वन, पार्ट टू मिल जाते, पार्ट थ्री नहीं मिलते, पार्ट फोर नहीं मिलते, तो उनको क्या करना है। देखिए, सबसे पहले हम यूट्यूब पे जाएंगे। ये हमारा यूट्यूब है, इसमें जाएंगे। यूट्यूब ओपन कर लिया हमने और जिन्होंने भी सब्सक्राइब किया हुआ है उनका चैनल यहाँ पे इस को हम टच करेंगे तो वहाँ पे आ जाएगा। अभी मैंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है क्योंकि जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो क्या करेंगे, इस तरह का जो एक यहाँ पे लोगो होता है ये बीच में, इसको टच करेंगे तो निटिंग विद Dhani लिखेंगे। ये मेरा चैनल का नाम है, इसको लिखेंगे आप, इसको टच करेंगे तो यहाँ पे मेरा जो चैनल है उसका लोगो आ गया है निटिंग विद Dhani का, और यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन आ गया है। सब्सक्राइब को टच करेंगे तो ये सब्सक्राइब देखिए, और बेल आइकन भी आया है। अभी बेल आइकन ऑल में प्रेस नहीं हुआ है तो इसको जो यहाँ पे एरो लग रहा है, दिख रहा है, एरो में टच करेंगे तो इस तरह का कोई पेज आ जाएगा। इसमें क्या करना है, आपको सबसे ऊपर जो बेल आइकन दिख रहा है ऑल में आपको टच कर लेना है, ठीक है। इससे क्या होगा, कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूंगी तो उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आएगा, ठीक है। अब आपके मोबाइल में मेरे चैनल को ढूंढने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको क्या करना है, यूट्यूब खोलना है, यहाँ पे जो आपको बटन दिख रहा है सब्सक्राइबर का, वहाँ पे टच करना है। ऊपर आपको जितने भी आपने सब्सक्राइब किए हैं वो लोगो आपको दिख जाएंगे। आपको जो भी चैनल पे जाना है उसके लोगों को टच करना है और यहाँ पे सारी वीडियोस आ जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम फर्स्ट फर्स्ट वीडियो के लोगों को टच करेंगे तो ये हमारा पूरा पेज आ चुका है। इसमें देखिए वीडियोज आ गई हैं, शॉर्ट आ गए हैं, जो भी वीडियोज हैं ये टोटल वीडियोज आपको इसमें मिल जाएंगी, ठीक है। शॉर्ट्स जो भी हमने बनाए हुए हैं ये आपको मिल जाएंगे, ठीक है। ये हो गया। यहाँ पे कम्युनिटी भी है जहाँ पे इस तरह से हम देते हैं ऐड, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वीडियो सबसे पहले तो उनको थोड़ा सा ध्यान देना है जिनको जैसे स्वेटर बनानी है, बहुत सारे पार्ट हमने बनाए हैं स्वेटर के और उनको स्वेटर के पार्ट नहीं मिल रहे। जैसे कि ये देखिए, ये स्वेटर हमारे बेबी बॉय के लिए बनाया है, इसमें एक दो तीन चार पाँच छः छः पार्ट हमने बना रखे हैं। तो अब इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ है, आपको देखना क्या है, आपने एक देख लिया, ठीक है, आपको एक मेरी वीडियो मिल गई तो उसमें क्या करना है आपको, देखिए मेरी वीडियो मिल गई लेकिन इसका पार्ट टू पार्ट थ्री आपको नहीं मिल रहा है, तो क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स यहाँ पे होता है, देखिए ये मोर को टच करेंगे तो यहाँ पे हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे भी मोर लिखा हुआ है, इसको भी टच करेंगे तो लिंक सारे देखें कितने सारे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच इस स्वेटर में हमने पांच वीडियो बनाई है तो पांच लिंक आपको मिल जाएंगे। लिंक टच करेंगे तो आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी, ठीक है।
तो ये तो रहा डिस्क्रिप्शन बॉक्स, जिनके भी को भी थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है तो उनके लिए। और अब क्या करना है, जैसे कि ये वाली sweater के लिए काफ़ी कमेंट आते हैं कि ये इसका पार्ट वन नहीं मिल रहा, पार्ट थ्री नहीं मिल रहा है। तो देखिए इस तरह से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ओपन करेंगे तो आपको लगातार एक के बाद सीक्वेंस में सारी वीडियो मिल जाएंगी। देखिए part one, part two, part three, part four, part five, part six, छः पार्ट बने हुए हैं, छः के छः आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि हमने ये ऑरेंज कलर की जो sweater बनाई थी, इसका देखिए first, second, third, fourth, fifth और सिक्स, छः के छः पार्ट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। सीक्वेंस से लगी हुई है। देखिए कोई भी sweater आप बनाएंगे तो उसके आपको सारे पार्ट एक साथ मिल जाएंगे। ये देखिए इसमें भी कई कई सारे कमेंट आए कि पार्ट टू नहीं मिल रहा है, पार्ट वन नहीं मिल रहा है, तो ये साथ में आपको मिल जाएंगे। इस तरह से आप अगर चैनल पे जाएंगे और चैनल को खोलेंगे तो ठीक है। तो चैनल पे विजिट ज़रूर कीजिएगा इस तरह से, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको ढूंढने की कहीं भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये वाला क्लिप मैं हर वीडियो के एंड में दे दूंगी, तो आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं।